हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को पता है कि Pi Chain Mall Pi Network का एक ऑफिशियल शॉपिंग वेबसाइट है और इस प्लेटफॉर्म पर बाइंग एंड सेलिंग पूरी तरीके से स्टार्ट कर दिया गया है। आप और हम आसानी से यहां पर प्रोडक्ट को बाय और सेल कर सकते हैं, क्योंकि ये एक ऑफिशियल प्लेटफॉर्म है, इसलिए यहां पर सारी चीजें स्टार्ट हो चुकी है। यहां पर आप किसी भी प्रोडक्ट को बाय कर सकते हैं और किसी भी प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपको यह समझना जरूरी है कि किस तरीके से प्रोडक्ट को बाइंग और सेलिंग होगा। मान लीजिए किसी अदर कंट्री में कोई प्रोडक्ट है तो वो हमारे तक कैसे पहुंच पाएगा, आखिर कैसे हम उसे बाय कर पाएंगे, ये सारी चीजें समझना जरूरी है। और इसके अलावा कौन सा प्रोडक्ट कितने पाई में मिलेगा ये कैसे डिसाइड होगा, पाई की प्राइस कैसे डिसाइड होगी, यहाँ पर सारी चीजें दी हुई है पूरे डिटेल में, तो हम लोग सारी चीजें डिटेल में समझेंगे। उसके बाद हम आपको बताएंगे किस तरीके से यहाँ पर आपको बाय करना है या अगर आप सेल करना चाहते हैं तो किस तरीके से आप यहाँ से प्रोडक्ट को सेल कर पाएंगे। लेकिन ये बात पक्की है कि यहाँ से बाइंग और सेलिंग स्टार्ट हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है, होगा नहीं, हो चुका है, ये बात पक्की है। तो सबसे पहले यहाँ पर कुछ रूल्स है उसे हम लोग समझते हैं। जितने भी यहाँ पर रूल्स हैं, कुछ रूल रेगुलेशन दी गई हैं और इसके अलावा किस तरीके से होगा सारा प्रोसीजर यहाँ पर बताया गया है। किसी अदर कंट्री में कोई प्रोडक्ट है तो कैसे वो प्रोडक्ट आप तक पहुंचेगा, प्राइस के बारे में भी यहाँ पर बताया गया है कि किस तरीके से पाई की प्राइस होगी, कौन सा प्रोडक्ट कितने में आपको मिलेगा, ये सारी चीजें यहाँ पर इन्होंने बताई है। तो ये समझना हमें बहुत ज्यादा जरूरी है। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं यहाँ पर क्या क्या चीजें लिखी हुई हैं। We format below rules according to the current development stage of the platform, यानी कि ये अभी प्लेटफॉर्म डेवलपमेंट स्टेज में है, इसलिए यहाँ पर कुछ रूल्स और कुछ फॉर्मेट बनाई गई है बाइंग और सेलिंग का। तो ये सारी चीजें यहाँ पर समझनी है हमें। Restriction on early trade before the seller is familiar with the PCM, PCM का मतलब है Pi Chain Mall platform and the related transaction procedure, cross order transaction will be prohibited in the early stage. Users can only purchase product shipped from their own country. यानी कि यहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट अगर आप बाय करना चाहते हैं या सेल करना चाहते हैं तो वो अपनी ही कंट्री में हो पाएगा, यानी कि आउट ऑफ कंट्री अभी हम लोग यहाँ से कोई भी प्रोडक्ट बाय और सेल नहीं कर सकते हैं। तो चलिए ये तो समझ गए कि हम लोग अपनी ही कंट्री से प्रोडक्ट को बाय और सेल कर सकते हैं, लेकिन प्राइस का क्या, प्राइस कैसे डिसाइड होगा, कैसे किसी भी प्रोडक्ट की वैल्यू यानी कि कितने पाई में वो बिकेगा ये कैसे पता चलेगा। तो देखिए यहाँ पर इन्होंने लिखा है PCM does not participate in trade, so the platform will not set the price for Pi. Pi price will be decided by the sellers. During the enclosed main network phase, it is not allowed to exchange for cryptocurrency and other encrypted currency on PCM platform. तो देखिए यहाँ पर इन्होंने बताया कि जो Pi Chain Mall वेबसाइट है ये अभी बाइंग और सेलिंग में इन्वॉल्व नहीं है, ये एक प्लेटफॉर्म की तरह काम करेगी और पाई की प्राइस जो सेलर है वही डिसाइड करेगा। यानी कि मान लीजिए कोई सेलर है वो एक मोबाइल फोन बेचना चाहता है तो वो डिसाइड करेगा कि वो कितने पाई में वो मोबाइल फोन सेल करना चाहता है। अगर बायर को उसकी प्राइस और मोबाइल पसंद आए तो वो उतने पाई में वो प्रोडक्ट को परचेस कर सकता है। तो इसीलिए अभी पाई की प्राइस डिसाइड नहीं है क्योंकि अभी पाई लिस्ट ही नहीं हुआ है और इसके अलावा यहाँ पर किसी अदर Crypto currency का यूज नहीं होगा।
उसके बाद स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड कंटेंट, यानी कि कौन से प्रोडक्ट आप यहाँ पर सेल नहीं कर सकते हैं। Bloody violence, terrorist organization, religion, propaganda, weapons and firearm, pornography, drugs, advertisement, political speech, personal attacks, vulgar, malicious slanders, content that attack PCM platform, content that misleading users, exchange of legal currency and other cryptocurrency, and content that violates and law and regulation of the country. If the seller products involve the content listed above, his account will be blocked. तो देखिए यहाँ पर जितनी भी चीजों के नाम मेंशन किए गए हैं, आप कोई भी प्रोडक्ट इसमें से सेल नहीं कर सकते हैं। अगर आपका इन्वॉल्वमेंट पाया गया इन सब प्रोडक्ट में, आप इन सब प्रोडक्ट को लिस्ट कर रहे हैं सेल करने के लिए, तो आपका अकाउंट ब्लॉक्ड किया जा सकता है। तो आप लोग ध्यान में रखें कि कौन-कौन से प्रोडक्ट आप सेल नहीं कर सकते हैं। उसके बाद अबाउट द बार्टरिंग, यानी कि किस तरीके से यहाँ पर सेलिंग, सेलर सेल करेगा, बायर बाय करेगा, किस तरीके से प्रोसेस होगा, ये यहाँ पर इन्होंने बताया है। When the seller receive a new order, please check whether the buyer address within the scope of transportation और नॉट। तो अगर किसी सेलर को कोई नया ऑर्डर रिसीव होता है तो सबसे पहले उसे ये चेक करना है कि क्या जो बायर का एड्रेस है क्या उस तक वो प्रोडक्ट पहुंचा पाता है या नहीं, क्या ट्रांसपोर्टेशन उस तक जाएगा या नहीं, सबसे पहले इसे आपको चेक करना है। If the seller can not ship the goods, please cancel the order within 24 hour. अगर सेलर उस प्रोडक्ट को बायर के एड्रेस तक नहीं पहुंचा सकता है तो उसे 24 घंटे के अंदर ये ऑर्डर कैंसिल करना होगा। If the seller does not confirm the new order within 24 hour, अगर सेलर ये नहीं करता यानी कि कैंसिल नहीं करता है, the system will automatically cancel the order after 24 hour. तो सिस्टम खुद पे खुद ऑटोमेटिकली ऑर्डर को कैंसिल कर देगा अगले 24 घंटे के अंदर। If the order automatically cancel by the system for more than 3 times, अगर इसी तरीके से 3 बार सिस्टम कैंसिल करता है ऑर्डर को, the related product will be cancel unavailable for sale. तो जितना भी उसका प्रोडक्ट हुआ उस सेलर का वो अनअवेलेबल फॉर सेल, यानी कि उसका प्रोडक्ट सेल नहीं हो पाएगा। If the seller can ship the order please confirm within 24 hours, इसलिए सेलर को 24 घंटे के अंदर ऑर्डर को कंफर्म करना है। Then ship the product within 72 hours, the provide the tracking number at the same time. और अगर सेलर प्रोडक्ट को उसके ऑर्डर तक पहुंचा सकता है तो 24 घंटे के अंदर उसे कंफर्म करना और 72 घंटे के अंदर उसको ट्रैकिंग नंबर प्रोवाइड कर देना है जो बायर है। तो इस तरीके से यहाँ पर अभी सेलिंग और बाइंग स्टार्ट होगा। 24 घंटे के अंदर आपको ऑर्डर को कंफर्म करना होगा अगर आप बायर के एड्रेस तक वो प्रोडक्ट पहुंचा पाते हैं तो। तो चलिए और आगे बढ़ते हैं। If the order don't require for delivery service like virtual merchandise, seller can choose no need for delivery service option when the confirm the delivery of the goods on the product. तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, मान लीजिए कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसे डिलीवरी सर्विस की जरूरत नहीं है, जैसे कि लाइक वर्चुअल मर्चेंडाइज, इस तरीके का कोई प्रोडक्ट है, तो जो सेलर है वो चूज कर सकता है no need for delivery service. तो चलिए और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या क्या है।
If the seller does not ship the goods within 72 hours, system will automatically cancel the order. Pi will be refund to the buyer PCM wallet. यानी कि किसी बायर के पास बहत्तर घंटे के अंदर उसका प्रोडक्ट उसके तक नहीं पहुंचता है तो जो बायर है उसका पाई कॉइन रिफंड कर दिया जाएगा Pi Chain Mall के वॉलेट में। If the seller does not ship the goods more than three times, system will be delete all his product and prohibit the seller from release new product for one month. और इसी तरीके से सेलर अगर तीन बार प्रोडक्ट को बायर के एड्रेस तक नहीं पहुंचा पाता है तो सिस्टम उसके प्रोडक्ट को डिलीट कर देगा और वो एक महीने तक कोई भी नया प्रोडक्ट लिस्ट नहीं कर पाएगा। अबाउट आफ्टर सेल सर्विस, अब यहाँ पर देखते हैं क्या है। Seller need to specify in the product description that whether they will provide after sale service और the detail after sale instruction. If the buyer receive the product and find defect, he can apply for after sale service, return और exchange the product before confirm the receipt of the goods. यानी कि मान लीजिए कोई प्रोडक्ट आपने परचेस किया और प्रोडक्ट वो फिजिकली डैमेज निकला या किसी भी तरीके से जो बताया गया था डिस्क्रिप्शन में, जो जो चीजें वहां पर दी गई थी उस तरीके से प्रोडक्ट आपको नहीं मिला, तो यहां पर आप उस प्रोडक्ट को रिफंड या रिटर्न कर सकते हैं। लेकिन यानी कि अगर कंफर्म द रिसिप्ट कर देते हैं तो आप उस प्रोडक्ट को रिटर्न और रिफंड नहीं कर सकते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है, अगर आपको कोई प्रोडक्ट सही नहीं मिलता है तो आप उसे रिटर्न रिफंड कर सकते हैं, लेकिन कंफर्म द रिसिप्ट पे क्लिक करने से पहले। तो देखिए यहाँ पर आगे भी चीजें लिखी हुई हैं। If the buyer find that there is problem with the product after he click the confirm the receipt button on the platform, he will need to negotiate with the seller by himself on how to deal with it. Once their buyer confirm the receipt of the goods on the platform, the service for the order is terminated and the transaction information will be permanently recorded in the Pi blockchain. The after sale function will be cached. तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि मान लीजिए किसी प्रोडक्ट को आपने बाय किया, वो प्रोडक्ट टूटा फूटा या किसी भी तरीके से उसमें गड़बड़ी है, और अगर आप कंफर्म द रिसिप्ट पे क्लिक कर देते हैं, वहां पर एक बटन रहेगा कंफर्म द रिसिप्ट, अगर आप उस बटन पे क्लिक कर देते हैं तो आप फिर दोबारा से उसे एक्सचेंज नहीं कर सकते और ना ही रिफंड कर सकते। ये टोटली डिपेंड करेगा सेलर के ऊपर, आपको सेलर से बात करना पड़ेगा, अगर वो चाहे तो वो रिफंड और रिटर्न कर सकता है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। और ये जो ट्रांजेक्शन होगा यानी कि जो प्रोडक्ट आप बाय करेंगे ये पूरी तरीके से पाई ब्लॉकचेन में रिकॉर्ड हो जाएगा, तो ये भी काफी अच्छा फंक्शन है। उसके बाद यहाँ पर Pi Chain Mall transaction fee distribution plan है, तो इसे हम लोग अगले वीडियो में समझेंगे, नहीं तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी। और इसे समझने के लिए सबसे पहले Pi Chain Mall में हमें लॉगिन करना पड़ेगा, और यहाँ पर अभी लॉगिन में थोड़ी सी इशूज आ रही है, जैसे कि हम लॉगिन करने की कोशिश तो कर रहे हैं लेकिन लॉगिन नहीं हो पा रहा है। तो इसलिए जैसे इसमें लॉगिन हो जाता है उसके बाद इसमें जितने भी फंक्शन है, किस तरीके से बाय करना है, सारा प्रोसेस हम आपको लाइव करके दिखाएंगे। यहाँ से आपको एक चीज तो पता चल गया कि हाँ बाइंग और सेलिंग स्टार्ट हो गया है। पाई की प्राइस तो डिसाइड नहीं है, लेकिन जो सेलर है और बायर है, यानी कि जो सेलर है वो पाई की प्राइस को डिसाइड कर सकता है, वो अपने प्रोडक्ट को कितने पाई में सेल करेगा वो वो डिसाइड कर सकता है, और अगर बायर को पसंद आता है तो प्रोडक्ट को बाय भी कर सकता है।
और ये अभी सिर्फ अपनी कंट्री में है, किसी बाहर की कंट्री से आप किसी प्रोडक्ट को बाई नहीं कर सकते हैं। तो देखिए ये अभी डेवलपमेंट स्टेज में ये एप्लीकेशन, ये वेबसाइट जो भी कहें हम लोग Pi Chain Mall, ये अभी डेवलप किया जा रहा है और डेवलपमेंट में ही ये सारी चीजें स्टार्ट हो चुकी है। और कुछ कुछ चीजों में यहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि यहाँ पर अभी अकाउंट लॉगिन नहीं हो पा रहा है, बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है, लोडिंग ही ले रहा है। तो अभी इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है। जैसे जैसे ये डेवलप होगा उस तरीके से इसमें फंक्शन और अच्छे तरीके से स्टार्ट हो जाएंगे। तो देखिए ये कितना अच्छा अपडेट है, यहाँ पर किस तरीके से प्रोडक्ट को बाय और सेल किया जा सकता है, बहुत ही अच्छा है। और ये जो चीजें इसमें है Pi Chain Mall, ये बहुत ही बड़ा काम करेगा पाई को आगे ले जाने में। सोचिए अगर मान लीजिए अभी से ही ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाता है, बाय और सेलिंग स्टार्ट हो जाता है, तो सोचिए पाई कहाँ तक जाएगा। तो आप लोग रेगुलर माइनिंग करते रहिए, क्योंकि यहाँ पर देखिए बाइंग और सेलिंग भी स्टार्ट हो चुका है। तो आपको पाई की माइनिंग अब रेगुलर करनी चाहिए। आपके घर में जितने भी मोबाइल फोन है उन सारे मोबाइल फोन में पाई की माइनिंग आप स्टार्ट कर दीजिए। और जैसे ही Pi Chain Mall वेबसाइट में लॉगिन हो जाता है, ये सारा जो नीचे का लिखा हुआ है इसमें कुछ चीजें हैं, ये तभी आपको समझ में आ पाएंगे जब इसमें लॉगिन हो पाएगा। तो, तो जैसे इसमें लॉगिन होता है हम सारी चीजें आपको बताएंगे। और Pi Chain Mall का लिंक हम आपको Telegram पर शेयर कर देंगे, वहां से आप लोग इस वेबसाइट को चेक जरूर कीजिएगा। और यहाँ पर जितनी भी चीजें लिखी हुई हैं अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसे भी आप लोग जरूर पढ़िएगा। और अगर आपको Pi Network में किसी भी तरीके की प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। अगर आप पर्सनली पूछना चाहते हैं तो Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में।